चुकि आज महाशिवरात्री है तो महाशिवरात्री का जो पावन पर्वे बड़े की दूमदाम से बनाये जा रहा है देशपर से शिव मंदरों में बड़ी संख्या में भगतों के पहुँचने का सिलसला जा रही है श्रद्धालू विधी विधान से भगवान शिव की आराधना कर रहे है जला भी शेग उने कर रहे है स्मौके पर उज्जैन के महाकाल मंदिर ओमकारेश्वर और रायसेन के भोचपूर मंदिर समेत प्रदेश के सभी शिवाल्यों में लाखो श्रद्धालू दर्शन के लिए पहुँच रहे है इस दोरान महाकाल का अलौकिक श्रिंगार और पंचामरित अभिशेक किया गया इसके अलावा श्रद्धालू ने महाकाल की भस्मार्ती के दर्शन कर आशिरवाद भी प्राप्त किया दावा किया जा रहा है कि महाशिवरात्री पर करीब 12 लाग शद्धालों के यहां पहुंचने की सम्भावन है तो महाशिवरात्री का पावन पर और यह तस्वीरे देखिए उजयन से सामने आई है जब हस्मारती के साथ अलोग के एक भव श्रिंगार किया गया बाबा महाकाल का और हमारे साथ अलग अलग जगों से हमारे सहयोगी चोड़ेंगे हम उनसे भी जाननी की कोशिश करेंगे कि किस तरह की तयारिया है किस तरह का उत्सा है आज भक्तों में हमारे साथ पलारी से भी कोश है हमारे साथ गौरफ शर्मा है विशेस समवादाता रायपूर से और हमारे साथ अलग अलग जगों से हमारे सहयोगी चोड़के है सबसे पहले राइपूर का रोक कर लेते हैं, गौरव हमारे साथ जुड़के हैं, गौरव कौन से मंदिर में आप खड़े हैं, किस तरह की तैयारिया हैं, किस तरह का उत्सा है आज? अबुद्पूर वातावरन हैं, लंबी कतार हैं, लगबग 500 मिटर तक के जो कतार है, वो सधालों की नजर आ रही है, बाबा हटकेस्वरनात महादेव का आज विशेश विशेक किया जा रहा है, लगतार यहां पर भक्त जो है, वो कल मद्धिरात्री से ही दर्शन करने पहुं कितना भक्तों में उत्सा जो है, वो नजर आ रहा है, और मैं अपने केमरामेन से भी कहूँगा, अपने सहयोगी से कहूँगा कि कतार को दिखा है, कितनी लंबी कतार जो है वक्तों की वो लगी हुई है, हम जहां तक देख पा रहे हैं, लंबी कतार है नजर आ रही है, और भक्तों में जो उत्सा का वातावरण बना हुआ है वो कहीं न कहीं है भुद्पुर्वर भगवान भूले नात के प्रति आस्था को यह पर दर्शित करता है कि सुबह सही भक्त जो है वो अपने आराध हिदेव का दर्शन करने के लिए पहुंचे हुए हटकेस्वर नात मंदिर के बाहर भी एक विशेश जाकी तयार की गई तो इस तरह से भक्तों के लिए महाशिवरात्री कपर यहाँ पर बेहत खास हो चला है और जो आस्था है उसके दर्सन यहाँ पर दिश्यतुप से होते हैं तो बिलकुल दालोग की भीर जो है वो मंदिरों में देखने को मिल रही है इसी बीच का वधा से हमारे सवधाता संजे यादोफ भी हमारे साथ जुड़े हुए है संजे आप से जानना चाहेंगे इस वक्त आप कौन से मंदिर में उपस्तित है कैसा महाल है उस मंदिर में भक्तों में कितना जादा उत्सा है और उस मंदिर की क्या-क्या मा पूजारी पहले बाजिक करने को शीकरने कि आज महासिरवात्री का परवा है, क्या कुछ सैयरी है विचेज पूजा तो पूजारी निदे कर दुछ सब्सक्राइब करते हैं तो अपने अपने घरों में और जिवालों में जाकर के भगवान महादेजी का जिला अभिशेख, अभिशेख, रूतला अभिशेख, पुझनित्याजी करके भगवान महादेजी को पुसंद्र करते है। सुबे से ही भीड लगी हुई, लंबी-लंबी का दारे लगी हुई है, और इसी विशेख पर हम बाचीत करेंगे, विशेख समबाद दाता, नुराग मालवी हमारे सही होगी हमारे साथ जोड़के हैं, तस्वीरे देख पारे हैं, नुराग भोजपूर की हैं, विश्वे का स्वीरे दिखाईए, देखिए बिल्कुल अगर हम बात करें भोजपूर की, तो महाश्यूरात्नी का आयोजन एक दिन पहले, यानि कि इसकी पूरु संद्या से शुरू हो जाता है, सबसे पहले भगवान श्यू के, यानि कि विश्व के सबसे बड़े एक पत्थर से बने ये श्यू लिंग के हम अपने दर्शकों को दर्शन कराते हैं, जो कई टन फूलों से जहां पर आज श्रगार हुआ है भगवान श्यू का, और अगर हम देखें तो इस श्यू लिंग को लेकर मानेता ये है कि ये श्यू लिंग जो है, वो पांड़ाव कालीन है, लेकि दू आज श्यू लिंगा हुआ है ये शुदा लगाते हैं ये श्यू जो जयकारे लगाते हैं जो ज़ाथा है ये शटारी कि लो मिटन लंडी कंटार है जिसके अगर आप देखेंगे तो यहां कर हरर मादयों के जाए कर ऐसे और ये श्यू जो तरे आएं और यह जो बात अच्छा क्या विए अच्छा किया जी कितना जासता कैसी है अगे तो अच्छा कि अच्छा कराते हैं लेकिन देख सकते हैं शद्दालूं को बगवान श्यू यहाँ पर प्रकृति की गोद में विराजे हुए हैं चारों तरफ के अगर आप नजाना देखे तो श्यू को वैसे ही प्रकृति का रूप माना जाता है और अगर आप यहाँ से तस्वीरे देखेंगे तो एक तरफ बेतवा नदी है तो तरफ से क्यूलिंग बगवान श्यू के साथ लंदी से लेखे जो भी विराजे हुए है वो एक अलग तस्वीर यहाँ पर लज़र आती है लेकिन अगर शद्दालू की बात करें तो अगर आप एक बड़ा जमावडा देखेंगे अगर यह बेतवा नदी का फुल यहां से लगबग जो एक किलो बड़ी संक्चमे भंडारे जो है वो यहां पर अचुन के सीधे दर्शन कराते हैं यह सबसे बड़ा शूलिंग और सबसे पुरातन स्यूलिंग जिसको माना पर दर्शक कर सकते हैं जै भक्तों की भीर है विदे विधान से पूजा की जारिया रुरागा बने रही हमारे साथ पलारी से हमारे समादाता कुछ अगरवाल भी हमारे साथ जोड़ चुके है कुछ आप से जाना चाहेंगे आप कौन से मंदिर में इस वक्त उपस्तित है उस मंदिर की क्या-क्या माननेत पूजा की गई है और यह पूजा जो है कि राट को बारा बजे से जो शुरुआ चो की थी और सुबह चार बजे बहां आर्थी हुई है इसके अलावा यहां बहुत सारे अब देख सकते हैं कि बहुत सारे स्रिफालू जो यहां लाइल लगाकर खड़े हुए है अब कैमरा में से कहेंगे कि थोड़ा इधर जालवों की तरब दिखाएंगे जो यहां पे जो भारी संख्या में यहां पे जो भगवाज शिदेश्वर के दर्शन के लिए पहुँच रहे हैं तो बिलकुल एक अतारे दिखा रहे ही कि किस तरह से उत्सा है भक्तों में अपने बाबा की दर्शन करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ कुछ लगतार बने हुए थे और हमारे साथ जीवानन धलतर भी जुड़े हुए हैं जग्दलपुर रुख करते हैं जीवानन क्या तस्वीरे हैं कौन से बंदर में आप खड़े हैं और बाचीत भी कीजेगा जी देखें आज महाशिवरात्री है और रही करण है कि सुबों से जो शुव भक्त गड़ जो सभी सिवा लयों में आपने जल चड़ाने के लिए पहुच रहा है तो रिश्वीत रुप से ये जो महाशिवरात्री महान परवा है जो देवादी देव महादेव है बता जाता है कि आज का दिन बहुत ही महत्तपूर्णा है और शिव जी बहुत भोले होते है अगर तन मन धन से उनके पूजा की जाती है तो भगवान शिव उनकी मनोकावना पूड़ा करती है इस बक्त मैं जगदलपूर के जो प्राचिन जो शिव बंदिर है जो इन्रवती नदी के तट पर मोजुद है वहाँ पर मोजुद है अब देख सकते की आस्था का सेलाओ पहले में इस स्रधालू को दिखाना चाहूंगा देखिए सुबह से ही बाबा के दर्शन के लिए आपर पहुँचे हुए है सब के हातों में जल है दुगत है बता जाता कि आज दुगदाभी शेक और जल अविशेक करने से सभी मनोकावना पूरा होती है और ही कारण है कि जो स्रधालू है वो यहाँ पर सुबह से ही पहुँचे है और इनके बाबा के दर्शन के लिए आतुर हमर साथ कुछ स्रधालूं से जनने को कुशन करें आपने पूल चरहें क्या क्या यह समगरी आपने फूल माला और मंजरी है दिया आज अगर जल चरहें जाते हैं पूसरन हो जाता है अब अजसे आप जगल पूर से अब क्या क्या समान चढ़ाएंगे वाबा को हम लोंग लाए हैं दूद दही उसमें सहत सब पुरशक्रो कर मिला कर लाए है तो समझ सकते कि आज बावा की दर्शन के लिए सरधल हुआ बावर पहुंचे हुए है और बावा की एक दर्शन के लिए कतार से ही यो सरधल हुआ पर मौझद है अब मैं आप सभी जो दर्शक है उन्हें में यहाँ जो भिराज है शिव जिगे जो शिवलिंग है उनसे पर जाने कोई हमार साथ कुछ आउर भी स्रधल मौजुद है हर हर महादेव बताए आज शिवरात्री है बता जाते कि आज का दिन कैसा है क्या महिनत है इसकी यह तो मतलब यह महादेव की महिमा है आज तो मतलब यह ऐसा है कि सारे भक्तों में जो उत्सा है हर हर महादेव के प्रती जो भक्त सरधा है आप देख रहे हैं यहाँ पर जो भीड जुटी है जो भक्तों की सरधाले महाशिवरात्री का पावन पर्व है शिव मंदिरों में भक्तों के भीड है जिवानना बने रही हमारे पास जल्द आपके पास लौट कराएंगे वापस से रुख करेंगे भोजपूर का जहाँ पे हमारे विशेश सवदाता अनुराग मालवी लगतार भोजपूर से हमारे सा बने हुए है जी अनुराग आपसे जानना चाहेंगे जैसा कि आपने दिखाया कि भक्तों की भीड जो है वो कितनी ज्यादा है क्योंकि महाशिवरात्री का आज पावन पर्व भी है शिव भक्तों में काफी ज्यादा उत्सा और काफी ज्यादा जो है वो उमक देखने को मि वूर्म को की मंदीर को लेकर समझ सकते हैं कि मंदीर का प्रारूप ही इसकी कियोदंथी हैं कि जहकते हैं दूसरा इस मंदीर के श्य cient लूइन को प्रण लिया गया धा लेकिन यह जब कर दी और मदीर के आप कबोंड़ा है इसका कहा जाता हूं कि एक रात्री में इस मंदीर के निर्माण है निरन के पहंता हुआ pie होगरे इक हम्हार डी में हैं आप इसका आदे सरुएंथ होगरे सामानी तरहly ये लीड़न चौदा फीर्ट की होती थी तो मा कुंती को शुद्राविशेक करना होता था तो पांड़ों ने पांचो भाईयों ने मिलके इस श्यूलिंग का निर्मान किया था मा कुंती की उचाई की अनुसार लेकिन जो तीसरी अगर बहुत महत्पून की उदंती है वो यह है कि राजा बोज जो परमार कालीन राजा थे वो भगवान शीव को जलाभीशेक करते थे इसलिए इसको बेतवा नदी के किनारे बनाएं गया है यह श्यूलिंग मंदिर और विश्व का सबसे बड़ा मंदिर है बहुत बहुत शुक्रिया नुराग तमाम जानकारी के लिए